कहते हैं सब दिन होत न एक समाना, कुछ वैसा ही हुआ है अज़रबैज़ान के साथ। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। फ्रांस और भारत को धमकाने के बाद अज़रबैज़ान घुटनों पर क्यों आ गया है? तुर्की का दोस्त, पाकिस्तान का दोस्त अज़रबैज़ान क्या अमेरिका, फ्रांस और भारत की वजह से घुटनों पे आया है? जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, भारत पाकिस्तान बॉर्डर के पास क्या कर रहा है, और वो भी इतना बड़ा तहलका जिसकी साइज है सिंगापुर का क्षेत्रफल, दुनिया का सबसे बड़ा अजूबा। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। CIS News Network के इस एपिसोड में आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अर्मेनिया एक सीएसटीओ का मेंबर है। अब सीएसटीओ क्या है जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं, रूस ने कुछ देशों के साथ, खास तौर पर जो सोवियत संघ से टूट टूट कर देश बने थे, उनके साथ एक एग्रीमेंट साइन किया था और इस एग्रीमेंट का नाम दिया था सीएसटीओ। यानी इसके तहत रूस उन देशों को बचाने के लिए आएगा अगर कहीं से भी बाहर से कोई हमला होता है तो। यहाँ पर कहानी थोड़ी सी उल्टी हो गई। अर्मेनिया और अज़रबैज़ान दोनों ही भिड़ गए। अब अर्मेनिया ने रूस से कहा कि हम सीएसटीओ के मेंबर हैं, हमारी मदद करो, और रूस ने उस वक्त कहा कि नागोर्नो काराबाख जिसके लिए तुम लोग लड़ रहे हो वो एक विवादित जगह है, इसलिए सीएसटीओ यहाँ काम नहीं करेगा। अब रूस के इस प्रकार समय पर साथ नहीं देने की वजह से अर्मेनिया नाराज हो गया और अर्मेनिया ने कहा कि छोड़ो, अब हम सीएसटीओ का मेंबर नहीं रहेंगे। चूंकि काफी जंग वगैरह हार चुका था, रूस से परेशान हो गया अर्मेनिया। रूस से बहुत ज्यादा आशा रखा था अर्मेनिया ने। सीएसटीओ छोड़ने की बात तो कह दी, लेकिन आधिकारिक तौर पर सीएसटीओ छोड़ने में वक्त लगता है, तो अभी तक सीएसटीओ का मेंबर ही था। पर इस सीएसटीओ के मेंबर को अभी भारत मदद कर रहा था, अर्मेनिया को कई सारे हथियार दे रहा था, पिनाका रॉकेट, इसके अलावा गोला बारूद की भी बात हुई और भी कई सारी चीजों की बात हुई जिसमें डिफेंस सिस्टम की भी बात हुई। भारत दे रहा था सो दे रहा था, भारत के ऊपर तो भड़का हुआ था पहले से ही अज़रबैज़ान का राष्ट्रपति अलीयेव, और उसने कह दिया था कि भारत ये जो कर रहा है ये बहुत गलत कर रहा है। लेकिन भारत के बाद ना एक ऐसा मूव हुआ जो अज़रबैज़ान कभी भी सपने में नहीं सोच सकता था, और हुआ ये कि भारत के बाद फ्रांस ने भी हथियारों की डील करनी शुरू कर दी अर्मेनिया से। फ्रांस ने जब डील करनी शुरू कर दी, अज़रबैज़ान आश्वस्त होकर बैठा हुआ था कि ये एक सीएसटीओ मेंबर है, कोई नाटो मेंबर सपोर्ट करने के लिए नहीं आने वाला है। लेकिन ना यहाँ पर कहानी उल्टी पड़ गई और नाटो मेंबर यहाँ पर सपोर्ट करने के लिए आ गया।
फ्रांस ने एयर डिफेंस सिस्टम की डील कर ली। इसके अलावा फ्रांस ने कुछ मिसाइलों की भी डील कर ली। दोनों देशों के बीच में एमओयू भी साइन हो गया। अब ऐसा माना जाता है फ्रांस दो वजह से ऐसा कर रहा था। पहली वजह पुश्तैनी दुश्मनी है फ्रांस की तुर्की के साथ, काफी पुरानी है, काफी लंबी दुश्मनी है। और दूसरी वजह यह बताई गई कि भारत के साथ दोस्ती है, भारत के साथ मिलकर चलना चाह रहा है इस इलाके में फ्रांस। अब यहाँ पर जैसे ही अज़रबैज़ान को खबर मिली कि फ्रांस भी ये कर रहा है, अज़रबैज़ान ने गुस्साना शुरू कर दिया और बौखलाना शुरू कर दिया कि जी नहीं, ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए। अब अभी जो हुआ है ना, उसे आप कहेंगे सूरज पश्चिम से तो नहीं उगाया, कुछ वैसा ही हो गया है। हुआ क्या, यहाँ पर अमेरिका की भी एंट्री हो गई। आर्मेनिया ने कहा कि देखो, शांति प्रस्ताव अगर करना है तो अमेरिका की मध्यस्थता में करना होगा। अब अज़रबैज़ान यहाँ पर नाराज हो गया। पहले तो अज़रबैज़ान नाराज हुआ, लेकिन फिर अज़रबैज़ान को ऐसा लगने लगा कि कहीं मेरा भी हाल रूस Ukraine वाला हाल न हो जाए, और आखिरकार उसने कहा कि ठीक है, अमेरिका ही मध्यस्थता कर ले। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। लेकिन इसने कहा कि अमेरिका अगर मध्यस्थता करता है तो अमेरिका को ध्यान रखना होगा कि अभी जो स्थिति है उसी के आधार पर मध्यस्थता करे, ऐसा न करे कि पुराने सोच के हिसाब से करे। अब यहाँ अज़रबैज़ान झुकता हुआ नजर आ रहा है। अब आगे कदम बढ़ाया अज़रबैज़ान ने। सिर्फ इतना ही नहीं है, अभी सुनते जाइए, बहुत सारी ऐसी चीजें हुई हैं, लगेगा नहीं कि अज़रबैज़ान और आर्मेनिया दुश्मन थे। दोनों शांति समझौते की तैयारी में लग गए हैं और कहा जा रहा है कि दोनों पहले संबंधों को सामान्य बना रहे हैं। कैसे? तो गुरुवार की रात को एक साझा बयान जारी किया गया और इसमें कहा गया कि दोनों देश लंबे समय से एक शांति समझौते की आस देख रहे थे और आज ये पूरा हो गया है। इनका कहना है कि इस साल के अंत तक वो एक शांति समझौते को साइन कर लेंगे। आर्मेनिया और अज़रबैज़ान ने कहा कि हम कैदियों की अदला बदली करेंगे जिनको नागोर्नो काराबाख में लड़ाई के दौरान पकड़ा गया था। यूरोपीय काउंसिल की अध्यक्ष हैं चार्ल्स मिशेल, उन्होंने बोला ये तो बड़ा अच्छा कदम है, ये बहुत बढ़िया बात है, दोनों के बीच में सफलता हो गई है। इसी बीच अज़रबैज़ान ने पहले आर्मेनिया के बत्तीस सैनिकों को रिहा कर दिया, वहीं आर्मेनिया ने भी अज़रबैज़ान के दो सैनिकों को रिहा कर दिया। दिलचस्प बात यह है कि आर्मेनिया कॉप 29 को अपने देश में आयोजित करने वाला था, लेकिन आर्मेनिया ने कहा कि मुझे नहीं, मेरे भैया अज़रबैज़ान को दे दो, और अज़रबैज़ान का नाम का समर्थन कर दिया। वहीं अज़रबैज़ान ने भी कहा कि एक मीटिंग तो हम आर्मेनिया में भी करेंगे। मतलब दोस्ती इतनी कि छलक छलक कर बाहर गिरने लगी है।
खैर, अच्छी बात है अगर यहाँ शांति हो जाए तो। ऐसा लगता है जैसे अमेरिका नाटो के दबाव में अज़रबैज़ान नहीं चाहता था कि हाल हो Ukraine जैसा, पर जो भी हो शांति है तो अच्छी बात है। पर यहाँ पर भारत एक और कमाल कर रहा है। ये जो इलाका देख रहे हैं ना आप, ये इलाका समंदर से लगता हुआ गुजरात का बड़ा ही फेमस इलाका है और इस इलाके को कहा जाता है रन ऑफ कच्छ। यहाँ पर एक अच्छी दूरी तक Salt Desert पाया जाता है, एक ऐसा मरुभूमि जहाँ पर सॉल्ट के साथ साथ कई और खनिज पदार्थ भी हैं। और ये वो इलाका है जो भारत को पाकिस्तान से अलग करता है। एक थोड़ी ही दूर पर सर क्रीक का इलाका है जिसको लेकर अभी भी लड़ाई चलती है। यहाँ पर अचानक से भारत कुछ कंस्ट्रक्शन कर रहा है, जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं। और ये जो कंस्ट्रक्शन है इतने बड़े भूभाग में किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि एक सिंगापुर समा जाएगा, इतने बड़े इलाके में इस कंस्ट्रक्शन को किया जा रहा है। आखिर यहाँ पर कर क्या रहा है भारत? तो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, एक इतना बड़ा प्रोजेक्ट जिसमें अच्छी खासी जमीन का इस्तेमाल हो रहा है, करीब 280 स्क्वायर माइल्स का, और इसमें भारत सरकार खर्च करने जा रही है दो दशमलव दो छह बिलियन डॉलर। आखिर बन क्या रहा है? तो आप बता दें, यहाँ पर पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा से ऊर्जा का निर्माण किया जाएगा। ये जो बड़े-बड़े टावर देख रहे हैं आप, काफी सारे मजदूर लगे हैं। कहा जा रहा है कि 4000 से ज्यादा मजदूर लगे हैं जो सोलर प्लेट वगैरह यहाँ पर ले जा रहे हैं। इसे पूरा होने में 3 साल का वक्त लगेगा और 3 साल के अंदर ये वो इलाका बन जाएगा जिस इलाके में 30 गीगाबाइट ऊर्जा का उत्पादन होगा, यानी कि हर साल 18 मिलियन भारतीयों को यहाँ से मिलेगा ऊर्जा। और ये भारत के लिए ना बहुत बड़ी खुशखबरी है। भारत इस तरीके के 500 गीगावाट तक के प्रोजेक्ट 2070 तक लगाना चाहता है, ताकि भारत को निर्भर नहीं रहना पड़े तेल, गैस या किसी चीज़ पर। हालांकि ये जो इलाका है, ये इलाका पाकिस्तान से लगता हुआ इलाका है, पर भारत का ये सबसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है। पास के गांव के नाम के आधार पर ही इस प्रोजेक्ट का नाम भी खावड़ा प्रोजेक्ट दिया गया है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।